आ जाए, ठीक है, आ जाएगा, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। स्टार्ट करते हैं। दिख रहा है ना, साफ है? हम आज पढ़ेंगे रिस्पॉन्स टू abiotic factors. सबसे पहले मैं ये बता दूं कि हम पिछली क्लास में हमने ये चैप्टर स्टार्ट किया था। चैप्टर का नाम है ऑर्गेनिजम्स एंड population. हमने बात की थी डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट फैक्टर्स होते हैं एनवायरनमेंट में जब वो रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब एक ऑर्गेनिज्म एनवायरनमेंट में रहेगा तो एनवायरनमेंट में दो तरीके के फैक्टर्स होते हैं, एक होते हैं बायोटिक फैक्टर्स और एक होते हैं abiotic factors. ध्यान से सुनना क्या बात हो रही है। बायोटिक वो होते हैं एक एनवायरनमेंट, सोच के देखो हमारे आसपास का एनवायरनमेंट दो चीजों से बना है। एक तो बायोटिक जो कि बायो मीन्स लिविंग, यानी कि जो भी लिविंग चीजें हैं हमारे आसपास वो एनवायरनमेंट बनाती हैं, प्लस abiotic, abiotic मतलब नॉन लिविंग। तो दो तरीके की चीजें होंगी तुम्हारे आसपास एनवायरनमेंट में, एक तो होंगी लिविंग और एक होंगी नॉन लिविंग, है ना, ऐसा ही होता है। तो नॉन लिविंग चीजों में हमने लास्ट क्लास में कुछ चीजें पढ़ी थी, वो थी वाटर, टेम्परेचर, सनलाइट या लाइट बोल सकते हो, और सॉइल। इन चार चीजों के बारे में हमने पिछली क्लास में पढ़ा था, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं response to abiotic factors. Response to abiotic factors का मतलब क्या है, हम लोग abiotic factors अगर चेंज होंगे तो उसके तरफ हमारा रिस्पॉन्स कैसा होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर टेम्परेचर बढ़ने लगे या टेम्परेचर घटने लगे तो तुम्हारी बॉडी के साथ क्या होता है? अगर टेम्परेचर कम होने लगे तो हमारी बॉडी के साथ क्या होता है, मतलब हम ठंडी पड़ने लग जाए तो क्या होता है हमारी बॉडी के अंदर, हम कांपने लगते हैं, शिवरिंग, हम शिवर करते हैं, ऐसा ही है ना, ऐसा ही है ना। Good afternoon.
ठीक है, ठीक है। तो अभी हम बात कर रहे हैं Rishabh, response to abiotic factors अभी स्टार्ट किया हमने, ठीक है। ये मैं थोड़ा सा कल का एक रिकैप दे रही थी, अभी स्टार्ट किया हमने। हम पढ़ रहे हैं रिस्पॉन्स टू abiotic factors. मतलब क्या है, अगर मेरे आसपास abiotic factors चेंज होने लगे, जैसे वाटर टेम्परेचर, लाइट और सॉइल, इन चीजों में अगर चेंज आने लगेगा तो हम उसकी तरफ कैसे रिस्पॉन्स करेंगे, या फिर हम ये कह सकते हैं कि हम कैसे रिएक्ट करेंगे उसकी तरफ। तो मैंने एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया। अगर मान लो तुम्हारे आसपास टेम्परेचर कम होने लग जाए, जैसे कि अभी ठंडी पड़ रही है, तुम सबको पता ठंड हो रही है, तो ज्यादा ठंड लगती है तो क्या होता है, हमारी बॉडी शिवर करने लगती है, कांपने लगते हैं ना हम। तो कांपने से या शिवर करने से क्या होता है, बॉडी में गर्मी पैदा होती है, बॉडी का टेम्परेचर बढ़ने लगता है, तो गर्मी हमें लगने लगता है। अगर हम कांपते हैं तो फिर ठंड नहीं लगती बाद में। ये बॉडी का अपना मैकेनिज्म है, हम नहीं कर रहे, अपने आप नहीं कांप सकते हम, हमें ठंड लगेगी तो ही हम कांपेंगे, वैसे नहीं कांपेंगे। तो this is the mechanism of our body, ये हमारी बॉडी का मैकेनिज्म है कि हम, ये देख रहे हो ये रिस्पॉन्स, यही तो रिस्पॉन्स है कि तुम कैसे रिस्पॉन्स करोगे अगर कोई भी चीज चेंज हो इन सब में से। तो चलो बात करते हैं, तीन तरीके के ऑर्गेनिजम्स होते हैं, तीनों के बारे में बात करते हैं हम। एक ग्राफ बना हुआ है, अपनी बुक खोल के रखना, पेज नंबर 223। इसमें ग्राफ बना हुआ है, सब देख लो। ये क्या ग्राफ है देखो, इस ग्राफ में वाई एक्सिस पर दी हुई है इंटरनल लेवल और एक्स एक्सिस पर दी हुई है एक्सटर्नल लेवल। इसका मतलब क्या है कि अगर हम कोई भी चीज की बात कर रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल टेम्परेचर की बात कर लो, तो इंटरनल लेवल ऑफ टेम्परेचर क्या है हमारी बॉडी का, और एक्सटर्नल लेवल ऑफ टेम्परेचर क्या है, मतलब एनवायरनमेंट की बात हो रही है। अगर ये तुम हो, ये एनवायरनमेंट है, तो इंटरनल लेवल मतलब तुम्हारी बॉडी के अंदर का लेवल, और एक्सटर्नल लेवल मतलब तुम्हारे एनवायरनमेंट का लेवल। इनमें से किसी भी एक abiotic factor की तुम बात कर सकते हो, उसके हिसाब से ये ग्राफ बनेगा, जिसमें वाई एक्सिस पर इंटरनल लेवल दिखाया हुआ है और एक्स एक्सिस पर एक्सटर्नल लेवल दिखाया हुआ है, बाहर का लेवल दिखाया हुआ है। ठीक है, आप ध्यान से सुनना इसमें क्या होगा। देखो, तीन तरीके के ऑर्गेनिजम्स होते हैं, तीन तरीके के ऑर्गेनिजम्स होते हैं। एक तो होते हैं सबसे पहले रेगुलेटर्स, जो कि हम भी हैं।
तो पहले अपनी बात कर लेते हैं। पहले टाइप के होते हैं रेगुलेटर्स। रेगुलेटर्स कौन होते हैं? जो अपनी बॉडी का टेम्परेचर रेगुलेट करके एक पर्टिकुलर टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हैं। मतलब उनका इंटरनल लेवल तो यही रहेगा, देख रहे हो, एक्सटर्नल लेवल कितना भी बढ़ा लो लेकिन इंटरनल लेवल नहीं बढ़ेगा, इंटरनल लेवल कांस्टेंट रहेगा। उन ऑर्गेनिजम्स को कहते हैं रेगुलेटर्स। देख रहे हो, ये एक्स एक्स बता रही हूँ, बता रही हूँ, देखो ये एक्स एक्सिस पे चीजें बढ़ती जा रही हैं, बट वाई एक्सिस वाला कांस्टेंट है। इसका मतलब क्या है, देखो अपने आप से समझना, हमारी बॉडी में जो ब्लड है उसका काम होता है, दो चीजें करता है हमारा ब्लड, और वैसे और भी चीजें हैं जो मिलकर दो चीजें करती हैं, जिसको बोलते हैं थर्मो रेगुलेशन एंड ऑस्मो रेगुलेशन। दो चीजें होती हैं, थर्मो रेगुलेशन मतलब तुम्हारा टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, एंड ऑस्मो रेगुलेशन मतलब ऑस्मोलैरिटी भी कांस्टेंट रहती है। ये किडनी करता है ऑस्मोलैरिटी कांस्टेंट, ऑस्मो रेगुलेशन। अब बात क्या है, ध्यान देना, तुम्हारी बॉडी का टेम्परेचर हमेशा एक जैसा ही रहता है, ये पता है सबको, 98.6 फ़ारेनहाइट, ऐसा ही है ना। अगर, अगर इससे ज्यादा होगा तो तुम्हें बुखार हो जाएगा, अगर इससे कम होगा तो तुम्हें ठंड लगेगी, ऐसा ही है, है ना। हमारी बॉडी का टेम्परेचर हमेशा एक जैसा ही रहता है, हमेशा एक जैसा टेम्परेचर रहता है हमारी बॉडी का। अगर हमारी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ेगा तो हमें बुखार हो जाएगा, अगर घटेगा तो हमें ठंड लगेगी, शिवरिंग होगी। इसको बोलते हैं रेगुलेटर्स, मतलब बाहर चाहे कितनी भी ठंड पड़े या कितनी भी गर्मी पड़े, समझ रहे हो, बाहर चाहे कितनी भी ठंड पड़े कितनी भी गर्मी पड़े, अंदर का टेम्परेचर एक ही जैसा रहेगा, कुछ भी कर लो। अगर ज्यादा गर्मी पड़ती है तो क्या होता है, ज्यादा गर्मी पड़ती है तो तुम क्या करते हो, कम कपड़े पहनते हो, कॉटन के कपड़े पहनते हो, पंखा चलाते हो, एसी चलाते हो, ऐसा ही चीजें करते हो, ठंडी ठंडा पानी पीते हो। ये किस लिए करते हो, ताकि तुम्हारी बॉडी का टेम्परेचर कांस्टेंट रहे, मेंटेन्ड रहे। तुम्हें ज्यादा गर्मी लगेगी तो बुखार हो जाएगा। और ठंड में क्या करते हो तुम लोग, ठंड में ज्यादा कपड़े पहनते हैं हम लोग, जैकेट स्वेटर वगैरह, हमने हम बहुत सारे कपड़े पहनते हैं ठंड में, और हीटर, रूम हीटर चलाते हैं हम, गर्म पानी पीते हैं, ऐसा ही करते हैं ना, सही है दीक्षा? हम्म, ठीक है ऋषभ।
ठीक है, तो हमारी बॉडी का, ये हमारी बॉडी की खासियत है, हम रेगुलेटर्स हैं, वी आर रेगुलेटर्स। ठीक है, हमारे अंदर एक स्पेशल एबिलिटी होती है टू मेंटेन होम्योस्टेसिस। जो ये कह रहे हैं ना हम, एक जैसा एक जैसा रखना, उसको कहते हैं होम्योस्टेसिस। ये एक जैसा रखना, और ये किस वजह से हो पाता है? क्योंकि हम थर्मोरेगुलेशन कर सकते हैं, ऑस्मोरेगुलेशन कर सकते हैं, और हम क्या हैं, वी आर रेगुलेटर्स। रेगुलेटर्स कौन होते हैं? चाहे बाहर कैसा भी टेम्परेचर हो, कैसी भी चीजें हो, मैं ये चारों फैक्टर्स की बात कर रही हूँ, बाहर कुछ भी हो जाए अंदर का लेवल सेम रहेगा, अंदर का लेवल ये मेंटेन करके रखते हैं। नेक्स्ट सेकंड, सेकंड टाइप के जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स, वो होते हैं कन्फर्मर्स। कन्फर्मर्स, कन्फर्मर्स क्या होते हैं? वो ऑर्गेनिजम्स, देखो एक बात बता दूं, 99% ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स कन्फर्मर्स ही हैं। मतलब क्या है, ये वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो अपना इंटरनल एनवायरनमेंट मेंटेन नहीं कर सकते। ये क्या करते हैं, ये होते हैं कन्फर्मर्स। देखो ये क्या करेंगे, जैसे जैसे एक्सटर्नल चेंज होगा वैसे वैसे इंटरनल भी इनका चेंज होता रहेगा। बाहर ठंड बढ़ेगी, इनकी बॉडी में भी ठंड बढ़ेगी, गर्मी होगी तो इनकी बॉडी में भी गर्मी होगी। देख रहे हो, ये ऐसे होते हैं, जैसा एक्सटर्नल एनवायरनमेंट वैसा ही इंटरनल एनवायरनमेंट। देख रहे हो ना, बाहर का चेंज हो रहा है तो इंटरनल भी चेंज हो रहा है। ये होते हैं कन्फर्मर्स। फॉर एग्जाम्पल फिशेस, मछली। अगर तुम एक्वेटिक या किसी भी एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स की बात करोगे तो ऑस्मोलैरिटी, जैसे जैसे उनका बाहर का वाटर चेंज होता है वैसे वैसे उनकी बॉडी के अंदर भी ऑस्मोलैरिटी डिफरेंट होती जाती है। जैसे मैंने कल एग्जाम्पल बताया था, दीक्षा तुम सुन लेना एक बार ये, क्योंकि मैंने ऋषभ को तो बता ही दिया था। देखो ध्यान से सुनो, दोनों सुनना ध्यान से। यहाँ पे अगर तुम एक फिश लो, ठीक है, और उसके बाहर तुमने बहुत ज्यादा सॉल्टी वाटर रख दिया, मतलब सॉल्टी वाटर के अंदर तुमने एक नॉर्मल फिश डाल दी, तो बाहर देखना क्या एक चीज तुम्हें याद होनी चाहिए, इलेवेंथ में पढ़ा था ऑस्मोसिस। क्या होता है ऑस्मोसिस, याद है दीक्षा?
मैं बता देती हूँ। Movement of water from high concentration to low concentration, मतलब हाई कंसंट्रेशन ऑफ वाटर, जहाँ पानी ज्यादा होगा, ध्यान रखना मैं क्या बोल रही हूँ, जहाँ पानी ज्यादा होगा वहाँ से कम पानी की कंसंट्रेशन की तरफ। और एक बात ध्यान रखना, कंसंट्रेशन की बात कर रहे हैं तो कंसंट्रेशन क्या होती है, एक चीज होती है कंसंट्रेट सोल्यूशन और एक होती है डाइल्यूट सॉल्यूशन। ये तुमने पढ़ा भी होगा केमिस्ट्री में। कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन क्या होता है, जिसमें पानी की मात्रा कम हो और सॉल्यूट की मात्रा ज्यादा हो। सॉल्यूट ज्यादा होता है, पानी कम होता है। तभी देखते हो कॉन्सेंट्रेटेड एचसीएल का मतलब क्या होता है, इसमें एचसीएल ज्यादा है पानी कम है, तो वो डेंजरस होता है। डाइल्यूट एचसीएल में क्या होता है, थोड़ा सा एचसीएल होता है, बाकी पानी होता है पूरा, तो थोड़ा सा सॉल्यूट है बाकी का पानी है। समझ रहे हो? ठीक है दीक्षा, ऋषभ ठीक है, ओके ऋषभ ठीक है। तो अब यहाँ ध्यान देना, बहुत ध्यान से देखना। देखो बाहर सॉल्ट ज्यादा है, मतलब बाहर पानी कम होगा। सॉल्ट ज्यादा है, सॉल्ट ज्यादा है तो पानी कम होगा, और अंदर सॉल्ट कम है तो पानी ज्यादा होगा। ऐसा ही है दीक्षा, ठीक है, सही है। तो यहाँ पर ऑस्मोसिस कैसे होगा, यहाँ से वाटर अंदर की तरफ जाएगा, ज्यादा से कम की तरफ ही जाएगा ना, तो यहाँ इसके अंदर पानी भरने लगेगा, ये फिश स्वेल होने लगेगी एंड अल्टीमेटली इसको दिक्कत होगी, ये मर भी सकती है। तो बात क्या है, जैसे जैसे इसके एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में चेंजेस हुए, मान लो सॉल्ट ज्यादा हो गया इसके एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में, तो उसी के हिसाब से इसका इंटरनल एनवायरनमेंट भी चेंज हो गया, ये स्वेल होने लग गई, इसमें पानी भरने लग गया, समझ रहे हो? तो जैसे जैसे इसका एक्सटर्नल एनवायरनमेंट चेंज होता है वैसे वैसे ही अपना इंटरनल एनवायरनमेंट भी साथ में चेंज करते हैं। ये वो होते हैं, तो ये होते हैं Conformers, इन्हें कहते हैं Conformers, जो अपने इंटरनल एनवायरनमेंट को एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के हिसाब से चेंज करते जाते हैं। समझ आ गया? किसी को कोई दिक्कत है?
ठीक है, चलें आगे, बढ़िया। अब तीसरे टाइप के, थर्ड टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनको बोलते हैं पार्शियल रेगुलेटर्स। पार्शियल रेगुलेटर्स क्या होते हैं? देखो नाम से आ रहा है पार्शियल रेगुलेटर्स। पार्शियल मतलब कुछ हद तक ये रेगुलेट कर सकते हैं। मतलब क्या, पहले तो ये अपना इंटरनल एनवायरनमेंट एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के हिसाब से चेंज करते हैं जब तक हो सकता है, बट जब एक स्पेसिफिक टाइम आ जाता है तो ये अपना टेम्परेचर या जो भी बात है इंटरनल एनवायरनमेंट को मेंटेन कर लेते हैं, अपने आप को रेगुलेट कर लेते हैं। ये होते हैं पार्शियल रेगुलेटर्स। मतलब इनको तुम बोल सकते हो आधा कन्फर्मर आधा रेगुलेटर, क्योंकि इसने कुछ टाइम तक, देख रहे हो, कुछ टाइम तक इसने बाहर का एनवायरनमेंट के हिसाब से अपने आप को चेंज किया है। जैसे जैसे बाहर का एनवायरनमेंट चेंज हो रहा था ये अपने आप को चेंज कर रहा था, लेकिन कुछ टाइम बाद इसने अपने अंदर के टेम्परेचर को मेंटेन कर लिया, अपने अंदर के टेम्परेचर को मेंटेन कर लिया, यानी कि रेगुलेट कर लिया। तो ये हो गए पार्शियल रेगुलेटर्स। ये समझ आया? ठीक है ऋषभ, तो ये मतलब था इस ग्राफ का, ये इस ग्राफ का मतलब था। अब हम आगे चलते हैं, ठीक है, अब जरा ध्यान देना, ये इस ग्राफ का मतलब था, बहुत इंपॉर्टेंट ग्राफ है, इसे अच्छे से पढ़ना, अच्छे से करना, इसके ऊपर बहुत क्वेश्चन आते हैं, पहले बता दिया मैंने। ठीक है, आगे चलते हैं। अब एक चीज देखो, अब क्या हो अगर कम टाइम के लिए बाहर की कंडीशन चेंज हो जाए, यानी कि बाहर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में अनफेवरेबल कंडीशन हो जाए, मतलब ऐसी कंडीशन आ जाए जिसमें सरवाइव करना मुश्किल है किसी भी एक ऑर्गेनिज्म के लिए, किसी भी एक ऑर्गेनिज्म के लिए सरवाइव करना मुश्किल है, अगर ऐसी एक्सटर्नल एनवायरनमेंट हो जाती है कुछ समय के लिए, ये भी ध्यान रखना, शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, कुछ समय के लिए बाहर का कुछ जो कंडीशन है वो बदल गई है, अनफेवरेबल हो गई है, तो अब क्या होगा? तो ऑर्गेनिजम्स के पास सरवाइव करने के लिए दो तरीके होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना, दो तरीके हैं। पहला है माइग्रेशन, पहला है माइग्रेशन, दूसरा है सस्पेंशन या सस्पेंड बोल सकते हो तुम।
देखो दोनों तरीके समझाती हूँ मैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो माइग्रेशन तो सबको पता है, ये बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। माइग्रेशन का मतलब क्या है? एक जगह से दूसरी जगह चले जाना, माइग्रेट कर जाना। इसका एक एग्जाम्पल, बहुत ज्यादा फेमस एग्जाम्पल, या तुम खुद भी तुम्हें पता होता होगा कि जब जो जो तुम्हें बर्ड्स गर्मी के सीजन में दिखती हैं वो सर्दी के सीजन में नहीं दिखती, बताओ क्यों? हाँ, क्योंकि उन वो गर्मी में ही रह सकती हैं, ठंड को वो झेल ही नहीं सकती। अगर कोई बर्ड ठंड में हो, मतलब ऐसा नहीं है कि ठंड में कोई भी बर्ड नहीं होगी, मैं स्पेसिफिक बर्ड्स की बात कर रही हूँ जो सिर्फ गर्मी में ही रह सकती हैं। तो फॉर एग्जाम्पल एक बर्ड मान लो जो सिर्फ गर्म टेम्परेचर में ही रह सकती है, जैसी ठंड पड़ेगी तो ये मर जाएगी। क्यों? क्योंकि इसके अंदर एबिलिटी नहीं है, ताकत नहीं है कि अपने टेम्परेचर को मेंटेन कर सके। फॉर एग्जाम्पल हम क्या होते हैं, हम हैं ह्यूमंस, हम अपने बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन करते हैं, चाहे हम कितनी भी गर्मी में चले जाएं हम जिंदा रह सकते हैं, चाहे हम कितनी भी ठंडी में चले जाएं हम तब भी जिंदा रह सकते हैं। तो हमारे अंदर एबिलिटी है जिंदा रहने की, हम रह सकते हैं जिंदा, ये नहीं रह सकते। तो इनमें क्या होता है, ये गर्म जगह पे चली जाती हैं उड़ के, एक जगह से दूसरी जगह चली जाती हैं, माइग्रेट कर जाती हैं। तो इसका बहुत फेमस एग्जाम्पल है, राजस्थान में एक नेशनल पार्क है, Keoladeo national park, Keoladeo national park Bharatpur में, राजस्थान में, जहां पर थाउजेंड्स ऑफ माइग्रेटरी बर्ड आती हैं। कहां से? साइबेरिया से, और बाकी और भी अदर कोल्ड नदर्न रीजन्स, जो नॉर्थ के रीजन्स होते हैं, नॉर्थ की जगहें होती हैं जहां पे ठंडी पड़ती है, बहुत ज्यादा ठंडी पड़ती है, वहां से बर्ड्स आती हैं। कहाँ? Keoladeo national park, Rajasthan, Bharatpur. ये इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, इसलिए मैंने बताया, तो मैं ये इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लो इसे। Page number 225, page number 225 पर माइग्रेशन लिखा है, उसी के लास्ट लाइन में, लास्ट की तीन लाइनें मार्क कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एग्जाम्पल बहुत पूछा जाता है, इस एग्जाम्पल पे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं और एज अ एमसीक्यू भी आ सकता है ये, तो इसको बहुत अच्छे से याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है सस्पेंड, यानी कि मान लो अगर बाहर की कंडीशंस थोड़े समय के लिए, थोड़े समय के लिए अगर चेंज होती हैं, अनफेवरेबल हो जाती हैं या ऐसी हो जाती हैं जिसमें सरवाइव करना मुश्किल है, तो एक ऑर्गेनिज्म दो चीजें कर सकता है, या तो वो वहाँ से चला जाए, सिंपल बात है भाई, जब वो नहीं सरवाइव कर सकता वहाँ तो वहाँ से चला जाए, माइग्रेट कर जाए, या फिर दूसरी चीज करे जिसका नाम है सस्पेंड। अब सस्पेंड क्या होता है? सस्पेंड का मतलब होता है, देखो नाम से आ रहा है सस्पेंड, सस्पेंड करने का मतलब क्या होता है? बर्खास्त करना या फिर उसको रोक देना थोड़ी देर के लिए, ऐसा ही है ना, यही मतलब होता है रोक देना थोड़ी देर के लिए। सही है ऋषभ? ठीक है दीक्षा? तो सस्पेंड में दो तीन चीजें आती हैं, जरा ध्यान से सुनना। ये सुना होगा तुमने, हाइबरनेशन। कुछ ऑर्गेनिजम्स हाइबरनेशन में चले जाते हैं जिनको गर्मी झेली, जिनसे सर्दी नहीं झेली जाती, ऐसा ही है ना, है ना? हाँ ये मैं बता रही हूँ, ये, ये होती है विंटर स्लीप। जब एक, अ, कोई भी एक ऐसा एनिमल है, ऑर्गेनिज्म है जिससे सर्दी नहीं झेली जा रही, तो वो चार से छह महीने के लिए हाइबरनेट कर जाता है। मतलब क्या है उसमें होता क्या है, वो सो जाता है और एक ऐसी स्टेट में सो जाता है कि उसे खाने की जरूरत नहीं पड़ती और पीने की भी जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है, वो जिंदा रह सकता है, उसको कहते हैं विंटर स्लीप। उसी का उल्टा, उसी का उल्टा होता है एस्टिवेशन, ये होती है समर स्लीप, यानी कि जिन ऑर्गेनिज्म से, जिन एनिमल से या इंसेक्ट से गर्मी नहीं झेली जाती, वो चले जाते हैं एस्टिवेशन में। सेम सेम चीज है, बस ये विंटर वालों के लिए है, ये समर वालों के लिए। आया समझ में? ठीक है। तीसरी चीज होती है डॉर्मेंसी। ये होती है जब सीड्स के पास फेवरेबल कंडीशन नहीं है, ये सीड्स में होती है। मतलब क्या है, एक चीज देखना, तुम सबके घर में दाल होगी, सबके घर में छोले, दाल, राजमा, ये सब चीजें प्रेजेंट है, है ना, है ना, सबके घर में है। जो तुम दाल रखते हो या सब्जी, जो सॉरी दाल, राजमा, छोले, ये सब चीजें रखते हो, वो तुम एक डब्बे में बंद करके रखते हो, ऐसा ही है।
तो एक बात बताओ, जो दाल, छोले, राजमा जो भी तुमने रख रखी है, उसमें से जर्मिनेशन क्यों नहीं हो रहा? वो जर्मिनेट क्यों नहीं हो रहे? वो है तो सीड ही, सीड है ना वो, तो वो जर्मिनेट करके प्लांट क्यों नहीं बना रहे? प्लांट बनाना चाहिए उन्हें, क्यों नहीं बना रहे? बताओ भाई ऋषभ, सोचने वाली बात है ना ये तो। जर्मिनेट क्यों नहीं करते, प्लांट क्यों नहीं बनाते? हाँ हाँ, बस यही है, सिंपल सी बात है। तुम बात क्या कर रहे हो वही बात है। तुम यही तो बात कर रहे हो ना कि अगर आसपास ऐसा कंडीशन ही ना हो कि एक ऑर्गेनिज्म सरवाइव कर सकता है तो क्या होगा? दो ही चीजें होंगी, या तो वो वहां से भागेगा, माइग्रेट कर जाएगा, या फिर वो सस्पेंड। सस्पेंड में तीन चार चीजें आती है जिसमें हाइबरनेशन, एस्टिवेशन, डॉर्मेंसी और एक और चीज है। डॉर्मेंसी का मतलब क्या होता है? Dormancy is a stage of seeds. Dormancy is a stage of seeds जिसमें सीड्स जर्मिनेट नहीं करते, नॉर्मल रहते हैं, सस्पेंडेड स्टेज में रहते हैं, कुछ भी ग्रोथ नहीं करते। लेकिन अगर तुम उन्हीं सीड्स को, अब तुम एक बात देखो, उन्हीं छोले, राजमा या इन दाल वगैरह को तुम पानी में रख दो थोड़ी देर के लिए, और या फिर उसमें रुमाल में, हैंकरचीफ में बांध के रुमाल को गीला कर दो, तो उसमें जर्मिनेशन होना स्टार्ट हो जाएगा। सच है? सही है? बताओ, है ना? तो वो क्यों हुआ? क्योंकि तुमने उसे उसकी फेवरेबल कंडीशन दे दी। तुमने उसे पानी चाहिए था ग्रो करने के लिए, तुमने उसे पानी दे दिया। पानी में न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं, वो क्या करेगा? जर्मिनेट करेगा और अपना ग्रो करेगा। पहले क्यों ग्रो नहीं कर रहा था? क्योंकि वो एक स्टेज में था जिसको कहते हैं डॉर्मेंसी। उसको ऐसी कंडीशन ही नहीं मिल पा रही थी कि वो ग्रो कर सके। तो जब तक एक सीड को वो कंडीशन नहीं मिलती कि वो जर्मिनेट कर सके, तब तक वो सीड एक स्पेसिफिक कंडीशन में रहता है जिसको बोलते हैं डॉर्मेंसी। बचा हुआ रहता है, उसको कुछ होगा नहीं, सीड सीड ही रहेगा। ठीक है, आगे समझ में चले आगे। सेम, बहुत बढ़िया। सेम तरीके से अनफेवरेबल कंडीशंस को अवॉइड करने का तरीका जू प्लैंक्टन्स का। जू प्लैंक्टन्स क्या करते हैं? डायापॉज में चले जाते हैं। नाम से आ रहा है देखो, पॉज, तो डायापॉज इनकी ये कंडीशन होती है जिसमें ये ग्रो करना बंद कर देते हैं और थोड़ी देर के लिए मतलब ऐसी स्टेज में चले जाते हैं जिसमें कोई ग्रोथ नहीं होती। अब मैं तुम्हें ये बता दूं जू प्लैंक्टन्स क्या होते हैं।
चलो इसके बारे में बात कर लेते हैं, यहीं कर लेते हैं। देखो क्या होता है, पानी में दो तरीके के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं। एक तो होते हैं माइक्रो प्लांट्स, इनको कहते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स। पानी के अंदर, किसी भी वाटर बॉडी के अंदर, चाहे वो फ्रेश वाटर हो चाहे वो ओशन वाटर हो, कैसा भी पानी हो, उनके अंदर माइक्रो प्लांट और माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होते हैं। तो माइक्रो प्लांट्स को बोलते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स और माइक्रो एनिमल्स को बोलते हैं जू प्लैंक्टन्स। तो पानी के अंदर जो भी micro organisms, micro animals present हैं, जो एनिमल किंगडम से बिलोंग करते हैं, वो होते हैं जू प्लैंक्टन्स। और अगर इनको कोई अनफेवरेबल कंडीशन मिलती है तो ये क्या करते हैं, डायापॉज में चले जाते हैं। डायापॉज समझ आया? हाँ देखो बात क्या है, पानी के अंदर जो भी पानी होता है ना, वाटर बॉडी, चाहे वो फ्रेश वाटर बॉडी हो या फिर उसमें वो ओशन हो, सी हो, कोई भी वाटर बॉडी हो, उस वाटर बॉडी के अंदर दो तरीके के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट होते हैं। एक तो वो माइक्रो प्लांट्स होते हैं। माइक्रो प्लांट्स का मतलब क्या है, वो बहुत छोटे छोटे सेल्स होंगे जो अपना खाना खुद बना पाएंगे, उनको कहते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स। और एक होते हैं जो एनिमल किंगडम से बिलोंग करते हैं और माइक्रो होते हैं, मतलब वो सेल्स होते हैं छोटे छोटे जो माइक्रोस्कोपिक हैं, उनको कहते हैं जू प्लैंक्टन्स। मतलब ये अपना खाना खुद नहीं बना सकते, इन ये क्या करते हैं, ये फाइटोप्लैंक्टन्स को खाते हैं। सिंपल सी फूड चेन चलती है, फाइटोप्लैंक्टन्स को ये खा जाते हैं, फिर जू प्लैंक्टन्स को छोटी फिशेस खा जाती हैं, फिर छोटी फिशेस को बड़ी फिशेस खा जाती हैं, बड़ी फिशेस को फिश ईटिंग बर्ड्स खा जाती हैं। तो ये पूरा लाइफ साइकिल चलता है। तो ये ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट हैं पानी के अंदर। आया समझ में? जू प्लैंक्टन्स। तो जू प्लैंक्टन्स का सेम यही सस्पेंड मतलब, हाँ सस्पेंड मतलब अपनी ग्रोथ को थोड़ी देर के लिए रोक देना। तो जैसे विंटर स्लीप था, हाइबरनेशन, जिनसे ठंड नहीं झेली जाती वो हाइबरनेशन में चले जाते हैं, जिनसे गर्मी नहीं झेली जाती वो एस्टिवेशन में चले जाते हैं, जिनसे जो सीड्स हैं जो जर्मिनेट नहीं कर पाते वो डॉर्मेंसी में चले जाते हैं। और जू प्लैंक्टन्स अगर उनके आसपास अनफेवरेबल कंडीशन होगी जिसमें वो ग्रो नहीं कर पाएंगे, वो डायापॉज में चले जाते हैं। आगे आप समझ में सबको?
ठीक है, हाँ, तो ये हो।